नमस्कार बच्चों, जेईई मेंस सितंबर अटेम्प्ट। पिछली हाँ दो पेपर हमने डिस्कस किए थे जो सेकेंड सितंबर को शिफ्ट वन और शिफ्ट टू में हुए। हमने देखा मैथ्स की है यदि बात करें पिछले कुछ सालों से जिस तरह के पेपर आ रहे थे इस बार थोड़े से आसान नज़र आ रहे हैं। हमने सेकंड सितंबर के शिफ्ट वन शिफ्ट टू के पेपर डिस्कस किए, देखा कि हाँ शिफ्ट वन का पेपर तो बहुत ही आसान है, शिफ्ट में थोड़ी सी कैलकुलेशन थी, बाकी कॉन्सेप्चुअली कहीं भी उलझाने की कोशिश नहीं की, ये मैंने आपसे उस दिन भी बोला था। आज हम आपके सामने थर्ड सितंबर का शिफ्ट वन का पेपर लेके आए हुए हैं और ये पेपर बच्चे वापस देखें तो जो हाँ, कहीं ना कहीं यदि मैं शिफ्ट वन की बात करूं सेकंड सितंबर तो लेवल और चीज़ों को लेके काफ़ी कुछ रेप्लिका है, यानी लगभग लगभग सेम है, यानी बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ भी यदि हमने पेशेंस के साथ काम किया होगा तो निश्चित हमारे बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे होंगे, क्योंकि गलती करवाने की कोशिश नहीं की है कहीं ना कहीं। अब यदि उसके बाद भी हम गलती करते हैं तो वो हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि पेपर बहुत आसान है, मैक्सिमम क्वेश्चन देखे देखे से हैं और ना सिर्फ देखे देखे से हैं, मैं मानता हूं कि काफ़ी क्वेश्चन तो ऐसे भी हैं, लगभग चार से पांच क्वेश्चन जो विद डाटा शायद आपने कहीं ना कहीं किए होंगे, चाहे वो क्लास नोट्स की बात करें, चाहे हम शीट की और डीपीपीस की बात करें या किसी बुक में आपने किया होगा, तो कम से कम चार से पांच क्वेश्चन आपको विद डाटा आपको एग्जैक्टली सेम मिला होगा। चलिए मेरे बच्चे, मैं उम्मीद करता हूं आप सबके बहुत अच्छे नंबर आए होंगे। जिन लोगों का पेपर हाँ हो गया है और जिन लोगों का पेपर होना है उनसे फिर एक बार मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप बच्चे कुछ भी बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करने की कोशिश नहीं करें, पेपर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है ही नहीं, बहुत आसान सा पेपर आ रहा है। आप कूल रहें, पेशेंस के साथ काम करें, कॉन्फिडेंट रहें और ये मान लें कि गलतियां होंगी तो सिर्फ हमारी वजह से होंगी। जेई ने यानी एनटीए ने कहीं पर किसी तरह की कोई गलती करवाने की कोशिश इंटेंशनली तो हमें नहीं की है। चलिए हम पेपर वन के साथ हाँ थर्ड सितंबर का जो शिफ्ट वन है उसके पेपर के साथ आपके सामने है। अच्छा, पिछले दो पेपर में भी ऐसा हुआ था और यहाँ भी ऐसा है, तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सब कुछ बच्चा Memory Based है, यानी क्वेश्चन कुछ ना कुछ ऐसा हो सकता है कि गलत हो, ऑप्शन गलत आ रहे हों, तो ये सब चीज़ें Memory Based है। तो यहाँ हम जो है जितना एक्यूरेट कर सकते हैं उतना करने की कोशिश है, और आप इन चीज़ों को फिर भी इस कंसिडरेशन के साथ ही लें कि हाँ these questions are memory based, यानी कलेक्ट जो किया गया है वो आप ही लोगों की मेमोरी के हिसाब से किया गया है। चलिए हम शुरू करते हैं और पहला क्वेश्चन हमारे सामने है। पहला क्वेश्चन एरिया का एक आसान सा क्वेश्चन, और बोला है कि y जो है वो जीरो से एक्स स्क्वायर प्लस वन के बीच में है, y zero से x प्लस वन के बीच में है, x हाफ से लेके टू है, तो इस पूरे सेगमेंट का हमें एरिया आंसर करना है। अब मेरे बच्चे यहां पर यदि हम देखें तो देखिए ये क्या कहता है, एक्स स्क्वायर प्लस वन आप सबको पता है कि एक पैराबोला है ये वाला, ये one comma zero, sorry zero comma one, और ये एक्स स्क्वायर प्लस वन वाला पैराबोला। अब ये जो पहली इनइक्वालिटी है ये क्या कह रही है कि y की value greater than equals to zero है, यानी x axis के ऊपर है आपका पॉइंट, साथ ही साथ y जो है वो एक्स स्क्वायर प्लस वन से कम है, और ये एक्स स्क्वायर प्लस वन की बाउंड्री है। हमारा y इससे कम है, यानी इस पैराबोला के कहीं ना कहीं बाहर वाला नीचे वाला हिस्सा है, है? अब ये तो हो गया ये पहला वाला। दूसरे वाले में कहता है कि एक लाइन बनानी है y is equals to x plus one. जरा गौर कीजिए दोनों ही हाँ क्या कहते हैं कर्व पर y equals to x plus one और y equals to x square plus one, इन दोनों के जो दो इंटरसेक्शन पॉइंट हैं वो क्लियरली दिख रहे हैं। x zero पे दोनों वन है और x one पर दोनों टू हैं। इसका मतलब कहीं ना कहीं ये जो लाइन है ये कुछ ऐसी है, इज इट? अब मेरे बच्चे ये जो पॉइंट है ये आप सबको पता है कि ये इन दोनों का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, और ये क्या है, ये है x1 और y2। ये एक और इंटरसेक्शन पॉइंट है, इसमें x की वैल्यू जीरो है, y की वैल्यू वन है, ये आप सबके पास क्लियरली पता है। अब हमें इस वाली इनइक्वलिटी की बात करें तो ये कौन सा एरिया कह रहा है कि भैया इस इनइक्वलिटी की यदि बात करें तो ये भी यही कह रहा है कि y पॉजिटिव तो है, नॉन नेगेटिव तो है, यानी x axis के ऊपर है, x प्लस वन से कम है, यानी यहां भी इस लाइन के नीचे y जो है इस लाइन के नीचे। आप दोनों में बड़ी आसानी से देख सकते हैं कि जीरो कॉमा जीरो इस वाली इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है, इसको भी कर रहा है। इसका मतलब जीरो कॉमा जीरो उस हिस्से में है जो हमें चाहिए, तो ऑब्वियसली इस पैराबोला का नीचे, इस लाइन का नीचे, और ऐसे में y greater than equals to zero, y equals to zero क्या है, ये हमारा x axis है, y equals to zero। अब इनसे बाउंडेड एरिया निकालना है जबकि x की वैल्यू हाफ से लेके टू दी हुई है, तो यहां कहीं मेरे बच्चे यदि हम बात करें तो x हाफ होगा और यहां कहीं x टू होगा। किस एरिया को मांगा गया है आप ध्यान रखिए, उसने जो एरिया मांगा है वो कह रहा है कि भैया इन दोनों कर्व के नीचे और एक्स एक्सिस के ऊपर। तो मुझे समझ में आता है कि ये जो एरिया निकल के आने वाला है ना मेरे बच्चे, वो ये वाला है, ये वाला देखिएगा कि यहां जो एरिया आएगा वो ये वाला, एक तो ये वाला हिस्सा और एक ये वाला हिस्सा, ये पूरा एरिया हमें निकालना है, ठीक, जो हमें दिया हुआ है उसके हिसाब से। यानी अब समझ में आ रहा है कि अच्छा ये एरिया निकालना है तो यहां हाफ से लेके वन तक तो हमें क्या करना है, इस पैराबोला और एक्स एक्सिस से बाउंडेड एरिया निकालना है, और वन से लेके टू तक हमें किसका एरिया निकालना है, इस लाइन और एक्स एक्सिस से बाउंडेड एरिया निकालना है। यही एरिया उसने मांगा है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि यहां मुझे जो दिख रहा है कि यहां पे अधिकतर जगह अधिकतर सोल्यूशन जो अभी तक हाँ शायद मार्केट में है उन सब में वन बाय ट्वेल्व आंसर किया हुआ है, और वो किया हुआ है ये मानते हुए कि ये वाला एरिया मांगा गया है। जो क्वेश्चन यदि यही है, क्वेश्चन यदि यही है तो फिर वन बाय ट्वेल्व नहीं आ सकता, यानी ये वाला एरिया नहीं हो सकता। ये जो बाउंडेड एरिया है, एरिया उस केस में कौन सा होगा, एरिया जो हमने मार्क किया है वो होगा।
मैक्सिमम जगह जो हाँ आपको मिलेगा वो यही कि मैक्सिमम जगह ये वाला एरिया निकाला होगा, और ये गलत है। क्यों? जो इनइक्वालिटीज दी हुई हैं उसके हिसाब से ये एरिया नहीं है। तो फिर कौन सा एरिया जी इस हाँ इनइक्वालिटी के हिसाब से बहुत आसानी से चलते हैं तो साफ दिखता है जो हमें चाहिए, जो क्वेश्चन यदि सही है, मैंने फिर कहा Memory Based है, या तो क्वेश्चन गलत है या ऑप्शंस गलत हैं। तो कहीं ना कहीं हम देखें, हम जो क्वेश्चन है मैं उसी की बात कर रहा हूं, तो एरिया जो निकल के आएगा ना मेरे बच्चे वो क्या आएगा, देखो आप हाफ से लेके आपको वन तक तो पैराबोला और एक्स एक्सिस से बाउंडेड एरिया निकालना है, यानी x square plus one d x करना है, प्लस में फिर आपको दिख रहा है वन से लेके टू में जो है, वन से लेके टू में आपको इस लाइन और एक्स एक्सिस से बाउंडेड एरिया निकालना है, x plus one d x. हालांकि ये वाला एरिया ट्रेपीजियम का एरिया है, वो आसानी से डायरेक्ट लिखा जा सकता है बिना इंटीग्रेशन के, और इस वाले में तो इंटीग्रेशन आपको पता है कि x cube by three plus x होना है, और यहाँ वैल्यू मेरे बच्चे हाफ और वन आएगी, और यहाँ मैं ट्रेपीजियम का एरिया ही लिख दूं तो half distance between parallel side one and sum of parallel side, ये हाइट मुझे वन दिख रही है और x is equals to two पर ये जनाब थ्री दे रहे हैं, तो आप क्या आप देखो यहाँ क्या होगा, ये वाली वैल्यू कितनी वन, एक्स सॉरी टू, ये टू है, और x is equals to two पर ये वैल्यू कितनी आ रही है, x equals to to पर x प्लस वन कितना देगा, थ्री देगा, तो थ्री प्लस टू यानी सम ऑफ पैरेलल साइड जो है वो फाइव बनता है। ठीक, ये हमारे पास आ गया। आप चाहे इंटीग्रेट करेंगे तो भी ये आएगा x cube by two plus यहाँ पे x आ जाएगा, sorry x square by two plus one आ जाएगा, और आपके पास जब आप निकालेंगे तो आप एरिया आसानी से वहां भी देखेंगे कि फाइव बाई टू ही आपको मिलने वाला है। देखो आप, तो यहाँ आपके पास आ गया। आप चाहें तो जैसा मैंने कहा ना इंटीग्रेट कर लो, इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आएगा x square by two plus x, और इसे हमें लिमिट देनी है वन से टू, तो ऑब्वियसली ये टू प्लस टू फोर बन गया, और यहां से आपके पास half plus one three by two बन गया, four minus three by two का मतलब आपको सबको पता है कि फाइव बाई टू हो जाएगा, फाइव बाई टू हमें डायरेक्टली भी दिख रहा था। यहां से वैल्यू निकालेंगे मेरे बच्चे तो देखो जब आप वन रख रहे हैं, वन रख रहे हैं तो ये value one by three plus one यानी फोर बाई थ्री बन रही है, और हाफ रख रहे हैं तो आपको दिख रहा है कि हाफ रखने पर क्या होने वाला है, यहां पे one by twenty four plus यहां पे तो माइनस यहां आपके पास one by twenty four plus one by two आ रहा है, प्लस फाइव बाई टू तो चल ही रहा है। तो यहां पर दिख रहा है कि ये वैल्यू जो है मेरे बच्चे four by three minus of ये है ट्वेल्व बाई ट्वेंटी फोर यानी thirteen by twenty four plus five by two. Is it clear? यहाँ ये वैल्यू जब है आप देख रहे हो कि आसानी से हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे कि दिख रहा है कि ये बन जाएगा थर्टी टू बाई ट्वेंटी फोर, ये थर्टीन बाई ट्वेंटी फोर और ये सिक्सटी बाई ट्वेंटी फोर।
और अपॉन में 24। आपको साफ साफ दिखता है कि यहाँ से आपके पास कितना आ रहा है 19, तो 79 बाय 24 हमारा आंसर होना चाहिए। और मुझे यदि देखें तो यहाँ मुझे कोई ऐसा आंसर नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है ना यहाँ कोई आंसर। तो देखो आप यदि हम यहाँ की बात करें तो यहाँ हमें कोई भी आंसर नहीं दिख रहा है। यदि हम इसको देखें तो ऐसा कोई आंसर हमारे पास यहाँ नहीं है। अब ऐसा कोई आंसर नहीं है तो फिर क्या कि भैया ये जो वन बाय ट्वेल्व वाली पॉसिबिलिटी है वो ये वाला एरिया निकल के आता है। इस एरिया को यदि मैं निकालना चाहूँ तो देखो ये जो ब्लू वाला है ये निकल के आ जाएगा। ब्लू वाला कैसे निकल के आ जाएगा मेरे बच्चे, देखो आप कि ब्लू वाले को देखें तो ऐसे आ जाएगा ब्लू वाला। कैसे कि यहां हमें दिख रहा है कि ये हमें लेना है हाफ से लेके वन तक, क्योंकि उसके आगे तो इन दोनों कर्व ने कोई एरिया बाउंड नहीं किया है, वो चल रहा है, ठीक। इसके बाद यदि हम बात करें तो यहाँ पे हाफ से लेके वन और इसमें ऊपर है लाइन, तो x plus one minus of x square plus one d x ये आएगा, और ये वैल्यू आप इंटीग्रेट करके निकालेंगे तो वन बाय ट्वेल्व आएगा। तो अब यदि हम देखें तो या तो यदि वन बाय ट्वेल्व आंसर है तो फिर ये इनइक्वलिटी गलत है, और इनइक्वलिटी सही है तो वन बाय ट्वेल्व आंसर नहीं है, तब ऑप्शन गलत है। तो यहाँ उसका हम आंसर निकाल चुके हैं, कितना आ गया सेवेंटी नाइन बाय ट्वेंटी फोर। यहाँ पे यदि हम देखें हाँ ये है, तो फिर इनइक्वलिटी में क्या होना चाहिए? इनइक्वलिटी में बस इतना सा होगा कि पैराबोला के ऊपर लाइन के नीचे, पैराबोला के ऊपर लाइन के नीचे में एक्चुअली क्या हो जाएगा कि यदि ये क्वेश्चन गलत है तो फिर ऐसा कुछ रहा होगा कि ये नहीं रहेगा, ये जो है वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू हो जाएगा। तो फिर क्या होगा, पैराबोला के ऊपर और इस लाइन के नीचे फिर ये वाला एरिया आएगा, फिर आंसर कितना आ जाएगा वन बाय ट्वेल्व। तो ये जो भी क्वेश्चन है दोनों पॉसिबिलिटी से मैंने आपको सॉल्व करके बता दिया है, आपको आंसर बता दिए हैं। लिखिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चे। अगला क्वेश्चन एपी का बहुत ही आसान सा क्वेश्चन कहता है T1, T2, T3 are in AP such that T1 से लेके T25 का सम जो है वो T26 से लेके T हाँ फोर्टी के सम के बराबर है। जरा गौर कीजिएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन है, कुछ ऐसा है T1 plus T2 plus T25 plus T26 से लेके T हाँ कहाँ तक बात कर रहा है, 40 तक बात कर रहा है, ये वाली सीरीज। अब इसमें हमें क्या बोला है कि फर्स्ट टर्म थ्री है तो कॉमन डिफरेंस हमें बताना है, जबकि हमें बोला है कि यहां से यहां तक का जो सम है और यहां से यहां तक का सम जो है वो आपस में बराबर है। अब आप आसानी से देख सकते हैं मेरे बच्चे कि मैं यदि यहां वन से लेके फोर्टी तक का सम लिखूं, उसमें से यदि मैं आप देखो कि ये वाला सम माइनस कर दूं, आप देखो यहां पर क्या कर रहा है, वो दे रहा है ये वाला और ये वाला बराबर है, तो या तो हम यहां से लेके यहां तक का लिखें, यहां से यहां तक का लिखें, या हम सिंपल एपी के जो हमारे यहां से लेके यहां तक के सम की बात करें तो देखो कैसे निकल के आ सकता है कि एक्चुअली ये ये कह रहा है कि यहां से यहां तक का सम जो है यहां के यहां तक के सम का डबल है।
S forty is two times of S twenty five. क्यों? क्योंकि 26 से 40 तक का सम भी तो 1 से लेके 25 के सम के बराबर है, तो इसका मतलब 40 तक का जो सम है वो 2 टाइम्स ऑफ एस ट्वेंटी फाइव बन जाता है। बस अब तो सीधा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सम का फॉर्मूला आपको आता है एपी में, n by two, forty by two, two A, A कितना है 3, 6 प्लस एन माइनस वन यानी 39 इंटू डी, ये आपके पास आ गया two A plus N minus one D is equals to, यहां पर भी ऐसा मेरे बच्चे टू, हाँ टू तो है ही सही, एन बाई टू यानी ट्वेंटी फाइव बाई टू, साथ में वही टू ए यानी six plus N minus one, इस बार एन माइनस वन कितना मेरे लल्ला, यहाँ ट्वेंटी फोर, और वही डी, डी की इक्वेशन है, आसानी से सॉल्व करके आंसर तो आप निकाल ही लेंगे, जो भी ऑप्शन सही होगा वो आपके सामने हो। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है जेई को बहुत प्यारे, हाँ बहुत फ्रिक्वेंटली आता रहा है और आप सब ने कहीं ना कहीं किया होगा कि भैया एम की यहाँ वो एन लिखा, आपने ज़्यादा से ज़्यादा क्या किया होगा कि यहाँ एम या एन लिखा होगा, बाई टू जैसी सिचुएशन नहीं होगी, बाई थ्री जैसी सिचुएशन नहीं होगी, लेकिन कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन ऐसा होता है कि भैया आप इसमें पावर का मिनिमम वैल्यू बताओ कि ये वन के बराबर हो जाए, या पावर का मिनिमम वैल्यू बताओ कि ये प्योर रियल नंबर बन जाए। इस तरह के क्वेश्चन आपने किए होंगे, ये सब जगह मिलता है। तो यहाँ पर वही कुछ कह रहा है कि देखो ये पावर एम बाई टू, ये पावर एन बाई थ्री जो है दोनों ही वन के बराबर हैं, तो आप एम और एन की जो मिनिमम वैल्यू है उसका एचसीएफ निकाल के बता दो, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल के बता दो। कुछ नहीं, देखिए हम बात करते हैं मेरे बच्चे one plus iota upon one minus iota की। इसे मैं वन प्लस आयोटा का whole square upon one square plus one square लिख सकता हूं। मैंने वन प्लस आयोटा से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई किया, यहां से ये जब हम हाँ ओपन करते हैं तो one plus iota square, iota square minus one, तो फाइनली ये बन जाएगा टू आयोटा अपॉन टू, यानी ये आपके पास क्या आ गया, सिंपली आयोटा। अब यहां देखो तो ये जो अब आपको क्वेश्चन दिया है कि आयोटा का power m by two is equals to iota का पावर एन बाई थ्री, ये वन के बराबर है। हमें पता है आयोटा पावर फोर जो है वो किसके बराबर होता है, वन के बराबर। ये m और n की मिनिमम वैल्यू की ही बात कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि m बाई टू हो या n बाई थ्री हो, ये किसके इक्वल होना चाहिए, फोर, क्योंकि आयोटा पावर फोर वन के इक्वल होता है। तो यहां से m की वैल्यू तो आ गई एट, n का वैल्यू आ गया सिक्स, और आप सबको पता है, सॉरी n का वैल्यू कितना आ गया ट्वेल्व। अब आपको सबको पता है कि n यहाँ से ट्वेल्व आ रहा है, m यहाँ से एट आ रहा है, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फोर दिख रहा है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, हाँ आया था, देखिए प्रोबेबिलिटी, ठीक है, a pair of dice is thrown and sum of dice come up multiple of four, then find probability that at least one dice shows four. कम से कम एक डाइस जो है वो फोर बता रही है। अब देखिए यहां पर, यहां कुछ भी ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर सकते हैं। यहां क्या कहता है, a pair of dice is thrown and sum of the dice come up multiple of four, then probability that at least one dice shows four. यानी एक डाइस के पेयर को आप फेंक रहे हैं, इसके बाद वो कहता है सम जो आ रहा है दोनों पर वो फोर का मल्टीपल आ रहा है। सम क्या क्या है, देखिए आप सबको पता है कि डाइस के केस में सम जो है वो टू से ट्वेल्व चल सकता है पेयर के केस में। अब इसमें फोर के मल्टीपल सम की बात करें, यानी हमारा जो रिक्वायर्ड सम है, डिजायर्ड सम, वो हमें क्या क्या हो सकता है कि भैया फोर का मल्टीपल चाहिए तो फोर हो सकता है, एट हो सकता है और ट्वेल्व हो सकता है। फोर के फेवर में यदि हम देखेंगे तो कौन-कौन सी पॉसिबिलिटी है, टू कॉमा टू एक पॉसिबिलिटी है, वन और थ्री एक पॉसिबिलिटी है और थ्री और वन एक पॉसिबिलिटी है। ये फोर के लिए हो गया। फिर इसी तरह से यदि एट के लिए देखेंगे तो आप सबको पता है कि फोर फोर एक पॉसिबिलिटी है, फाइव थ्री एक पॉसिबिलिटी है, थ्री फाइव एक पॉसिबिलिटी है, टू और सिक्स और सिक्स और टू बाकी दो पॉसिबिलिटी है, ऐसा है। और ट्वेल्व के केस में तो आप सबको पता है कि एक ही पॉसिबिलिटी होती है सिक्स कॉमा सिक्स। यानी यदि हम बात करें कि सम जो है मल्टीपल ऑफ फोर आ रहा है तो फेवरेबल कुल कितना हो गया, नाइन। लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि हमारा क्वेश्चन तो कुछ ऐसा कह रहा है, देखो आप कि हमारा क्वेश्चन जो है वो कुछ ऐसा कह रहा है, देखो हमारा क्वेश्चन यहां जो कह रहा है वो कह रहा है कि भैया thrown and sum of dice come up multiple of four then find probability that, यानी सम तो क्या है मल्टीपल ऑफ फोर आ चुका है, आ चुका है, इसका मतलब हमारा सैंपल स्पेस जो है वो अब ये बन गया है, जो हो चुका है उसने हमारे सैंपल स्पेस को मॉडिफाई कर दिया और उस सैंपल स्पेस में कितने कितने एलिमेंट हमारे फेवर में है, नाइन, नाइन है। अब वो जो इवेंट जिसकी प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा है तो वो प्रोबेबिलिटी क्या कह रहा है कि at least one dice shows four, कम से कम एक डाइस पर फोर हो। तो फोर वाला केस बताओ, मुझे यहां साफ साफ दिख रहा है फोर वाला जो केस है वो अकेला ये है। इसका मतलब टोटल नया सैंपल स्पेस जो है उसमें हमारे पास नए सैंपल स्पेस में क्या है मेरे बच्चे, टोटल नाइन पॉसिबिलिटी और उसमें फेवरेबल फोर वाली जो है वो एक है, प्रोबेबिलिटी आपके पास वन बाय नाइन आ गई। आप जो है आसानी से आंसर देख पा रहे हैं। अगला क्वेश्चन मैट्रिसेस का फिर एक आसान सा क्वेश्चन, नॉर्मल मल्टीप्लिकेशन करवा के थोड़ी कैलकुलेशन करवाई गई है आपसे, बाकी कुछ नहीं है। ए एक्स वन वन जीरो बोला हुआ है और बोला है कि ए पावर फोर जो है वो कुछ इस तरह से दिया हुआ है और ए वन वन की वैल्यू जो है वो हमें वन जीरो नाइन पकड़ाई हुई है और हमसे ए टू टू पूछा है। तो चलिए जी यहां हम ए पावर फोर के लिए काम करते हैं। ए पावर फोर के लिए मैं पहले तो क्या करता हूं, ए स्क्वायर निकाल लेता हूं। ए स्क्वायर का मतलब आप सबको पता है कि बस आपको मल्टीप्लिकेशन करना है मैट्रिसेस का, जो बहुत सिंपल और वो भी सेकंड ऑर्डर का मल्टीप्लिकेशन है, इसलिए परेशानी का तो कोई बात ही नहीं है। यहाँ पर लगा दीजिए मल्टीप्लिकेशन का रूल, आपको पता है row into column, x square plus one, यानी यहाँ आ गया एक्स स्क्वायर प्लस वन। फिर आपको पता है मेरे बच्चे यहाँ पर क्या होगा, एक्स प्लस जीरो, यानी ये जनाब आ गए एक्स। फिर यहाँ पर एक्स प्लस जीरो, ये भी आ गया एक्स, और इसी तरह से वन प्लस जीरो ये आ जाता है वन।
ये ए स्क्वायर आ गया। ए पावर फोर यदि हमें निकालना है तो ए स्क्वायर का, हाँ ए स्क्वायर से ही मल्टीप्लिकेशन करना है, यानी x square plus one x और एक्स वन। इसी तरह से x square plus one x x one. अब हमें क्या चाहिए, देखिए मैं आपसे हमेशा से बोलता हूं कि क्वेश्चन जो है उसे पढ़ा करें, उसकी हर चीज हमारे दिमाग में हर स्टेप पर होनी चाहिए, फोकस्ड रहना एग्जामिनेशन हॉल में, वो बहुत हेल्प करता है। मुझे दिख रहा है कि ए वन वन की वैल्यू वन जीरो नाइन दी हुई है, ए टू टू पूछा है, यानी यहाँ ए टू वन और ए वन टू से उसको कोई लेना देना नहीं है, तो वो क्यों निकालें, क्यों समय बर्बाद करें। हम जो है हमारे काम के तो दो ही टर्म है, एक तो ये वाला और एक ये वाला, इनको निकाल लेते हैं, हमारा काम इसी से बन जाएगा। तो यहां पे मैं करता हूं कि भैया ये वाला टर्म पता है इन दोनों के मल्टीप्लिकेशन से, यानी एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square plus x square मिल रहा है, ठीक। ये वाला कैसे मिलेगा, वो इस कॉलम को इस कॉलम से मल्टीप्लाई करने से मिलेगा। तो ये कॉलम देखिए एक्स स्क्वायर प्लस वन, तो ये वाला जो है ये एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो अब हमें कहीं ना कहीं समझ में आ रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस ये जो है ना एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square plus x square, इसकी वैल्यू वन जीरो नाइन दी हुई है, तो हमें दिया हुआ है एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square plus x square is equals to one zero nine, और हमें एक्स स्क्वायर प्लस वन की वैल्यू चाहिए। तो आप देख पा रहे हैं कि कुछ भी नहीं है, इसको ऐसे कर सकते हैं कि ये एक्स स्क्वायर प्लस वन का whole square plus x square plus one और यहाँ पे minus one one zero is equals to zero है। खेल खत्म। आप देखो जिसकी वैल्यू आपको चाहिए एक्स स्क्वायर प्लस वन की, उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई। तो आपको एक तरह से यदि मैं कहूं तो m square plus m minus one one zero is equals to zero है, और m की वैल्यू चाहिए और m x square plus one है, यानी उसकी पॉजिटिव वैल्यू चाहिए। आसानी से आप बड़ी आसानी से आंसर निकाल पा रहे हैं, निकाल पा रहे हैं ना। इलेवन और टेन मुझे दिख रहा है मिड टर्म स्प्लिट होते हुए, तो मुझे दिख रहा है कि क्या मिलेगा बताओ, m प्लस इलेवन और m minus of ten is equals to zero. लीजिए जी m की वैल्यू आ गई टेन जो हमें चाहिए, आ गया आंसर। अगला, the equation of curve satisfying differential equation. Differential equation के इस बार जो क्वेश्चन आ रहे हैं सब बहुत आसान आ रहे हैं और सब में कोई ना कोई इनिशियल कंडीशन दी हुई है, लेकिन क्वेश्चन हर बार जो मैंने देखे हैं अब तक के तीनों चारों पेपर में, हर क्वेश्चन बहुत ही आसान है डिफरेंशियल इक्वेशन का। यहाँ भी मुझे सीधा सीधा वेरिएबल सेपरेबल वाला सिचुएशन दिख रहा है। जैसे ही मैं इसको वेरिएबल सेपरेबल की फॉर्म में लाता हूं तो मुझे इक्वेशन दिखती है y square plus one upon y square और d y is equals to e power x upon e power x plus one d x.
देखिए ये dx ये आसान, हाँ इससे आसान तो कुछ हो नहीं सकता, मेरे को दिख रहा है साफ साफ। ये one plus one by y square, one को इंटीग्रेट किया y आ गया, वन बाय वाई, हाँ वाई स्क्वायर का integration minus of one upon y. और इसी तरह से मेरे बच्चे यहाँ ये तो एफ डैश अपॉन एफ की फॉर्म है, ई पावर एक्स प्लस वन का डेरिवेटिव ऊपर रखा हुआ है, तो इसका इंटीग्रेशन तो एल एन एफ एक्स यानी L N E power x plus one बन जाएगा, प्लस कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन। यहां पर अब हमें क्या दिया हुआ है कि भैया कर्व हमारा जीरो कॉमा वन से पास हो रहा है, एक्स जीरो तो वाई जो है वन है, वाई वन है तो ये वैल्यू जीरो हो गई, एक्स जीरो पे ये वैल्यू टू हो गई, और हमारे पास कांस्टेंट सी की वैल्यू आ गई माइनस ऑफ एल एन टू आ गई। तो यहां मैं इस कांस्टेंट सी की value minus of L N two देख लेता हूं। और इसके बाद अब मुझे जो कर्व दिख रहा है कि भाई कर्व अरेंज करके मुझे आंसर करना है, तो यहाँ वाई स्क्वायर माइनस वन दिख रहा है, तो वाई स्क्वायर माइनस वन वाला ये ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ एल एन वाई दिख रहा है, ई पर x plus one minus L N two यानी अपॉन टू, यानी सेकंड वाला ऑप्शन साफ साफ दिख रहा है कि सही है। आगे बढ़ते हैं, seventh question. Let x square by 4 plus y square by 3 is equals to 1 is an ellipse and a hyperbola which is confocal. ध्यान दीजिएगा इसने क्या कहा है, confocal, दोनों के फोकस सेम है। With ellipse such that its transverse axis is, यहाँ पर transverse axis जो है is root two, then which of the following point does not lie on hyperbola. कहता है कि दोनों के ट्रांसवर्स, इसके इलिप्स के ट्रांसवर्स, सॉरी हाइपरबोला के ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ रूट टू है, तो बोल रहा है कि कौन सा पॉइंट है जो हाइपरबोला पे लाई नहीं करता, यानी अल्टीमेटली हमें हाइपरबोला की इक्वेशन चाहिए। फिर हम पॉइंट तो चेक कर ही सकते हैं। अब हाइपरबोला की इक्वेशन कैसे निकालोगे मेरे बच्चे, इसने सबसे पहले कहा है कि दोनों ही कॉन्फोकल हैं, तो हम इस इलिप्स के फोकस को निकाल लें। उसके लिए पहले हमें इसकी एसेंट्रिसिटी की जरूरत पड़ेगी, मैंने उसे ई वन ले लिया। ई वन आपको पता है कि क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा मेरे बच्चे square root of one minus b square upon a square, यानी थ्री बाय फोर, यानी ये तो हाफ आ गई जी, आ गई। अब ये हाफ आ गई और हमें ए का वैल्यू दिख रहा है टू, तो इसका मतलब यदि मैं फोकस की बात करूं एफ वन और एफ टू जो हमारे फोकस हैं वो उनके कोऑर्डिनेट्स क्या हो जाएंगे, वो आपको पता है plus minus a e comma zero होने वाला है। तो यहाँ ए का वैल्यू मेरे बच्चे टू है और ई का वैल्यू हाफ है, तो ये तो प्लस माइनस ए यानी वन कॉमा जीरो हो गए। अब हाइपरबोला के फोकस भी यही है। हाइपरबोला में फोकस क्या होगा, वो आपको पता है कि वो होगा ए, हाँ वही plus minus a e comma zero, बस उसका ई अलग होगा, ए अलग होगा। यहां उसने ट्रांसवर्स एक्सिस की लेंथ दी हुई है, ट्रांसवर्स एक्सिस का लेंथ आपको पता है कि टू ए के बराबर होता है, तो यहां उसने एक तरह से हमें हाइपरबोला के लिए टू ए की वैल्यू दी हुई। हाइपरबोला का काम कर रहा हूं मैं अब, हाइपरबोला के लिए टू ए की वैल्यू कितनी दी हुई है, रूट टू, तो आपके पास ए का वैल्यू आ गया one by root two. Is it clear? इसके साथ साथ यहां पे अब उसने क्या कहा है कि भैया दोनों ही कॉन्फोकल हैं, मैंने हाइपरबोला की एसेंट्रिसिटी को ई टू ले लिया, तो मुझे पता है कि ए ई टू जो है वो किसके बराबर होगा, वन के बराबर होगा। तो यहां मेरे बच्चे आप देखो ए की वैल्यू वन बाई रूट टू है, तो इस वैल्यू को जैसे ही मैं यहां रिप्लेस करता हूं ई टू जो है वो रूट टू आ गया।
और आप सबको पता है रूट टू तो रेक्टेंगुलर हाइपरबोला की एसेंट्रिसिटी होती है, यानी वहां पर ए और बी आपस में बराबर होते हैं, तो हाइपरबोला की इक्वेशन ही आ गई मेरे पास। क्या आ गई हाइपरबोला की इक्वेशन कि x square minus y square equals to a square. Check कर लो ऑप्शन कौन सा सही है जो सेटिस्फाई कर रहा है, बहुत ही आसान है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा आठवां क्वेश्चन। देखिए ये फिर एक बहुत बेसिक क्वेश्चन है आईटीएफ का और कुछ भी काम नहीं करना है, बहुत बड़ा काम कुछ नहीं करना है, लेकिन यदि आपने sine inverse x plus sine inverse y के फॉर्मूले लगाने की कोशिश की थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा आपके लिए। ऐसे क्वेश्चंस को क्लास में ही बताया जाता है कि नॉर्मली टेन इनवर्स में कन्वर्ट करके सॉल्व करना चाहिए। तो मेरे बच्चे मैं यहाँ इनको टेन इनवर्स में कन्वर्ट करना शुरू कर दूँ, ये मुझे दिखता है कि tan inverse of four by three बन जाएगा। इसी तरह से ये वाला मेरे बच्चे क्या बनेगा, टेन इनवर्स ऑफ यहाँ पे आपको दिख रहा है कि फाइव बाई ट्वेल्व बन जाएगा। और इस लास्ट वाले की बात करें तो ये भी मुझे दिख रहा है कि ये tan inverse of sixteen by sixty three बन जाएगा। सब जो है राइट एंगल ट्रायंगल के कॉम्बिनेशंस आपको पता होते हैं, ये हाँ three four five, five twelve thirteen और इसी तरह से सिक्सटीन सिक्सटी थ्री सिक्सटी फाइव, ये सारे के सारे। अब मेरे पास यहाँ ये सारी वैल्यूज हैं, मैं इन दोनों पे tan inverse x plus tan inverse y का फॉर्मूला लगा देता हूँ, तो क्या बनेगा बताओ, two pi minus tan inverse of, क्या आप सबको पता है x plus y upon one minus x y, यानी four by three into five by twelve. और ये प्लस में आपके पास क्या चल रहा है मेरे बच्चे, tan inverse of sixteen by sixty three. Is it clear? अब जरा सॉल्व करो, आपको आपके क्वेश्चन का आंसर एक ही झटके में मिल जाता है। अच्छा यहाँ पे यही फॉर्मूला लगेगा क्योंकि हमें पता है x इंटू वाई जो है वो लेस देन वन है, x into y less than one के केस में एग्जैक्टली यही फॉर्मूला होता है, सब आपको पता है। तो यहाँ अब आपके पास आ गया, देखो 48 प्लस आपको दिख रहा है 15, यानी ये तो मुझे मेरे बच्चे हाँ टेन इनवर्स सिक्सटी थ्री दिख रहा है। यहाँ मुझे दिख रहा है थर्टी एक्स, हाँ थर्टी सिक्स माइनस ट्वेल्व, यानी ये सिक्सटीन दिख रहा है। बड़ा मजेदार हो गया, आपको साफ साफ दिख रहा है कि ये tan inverse sixty three by sixteen है और ये tan inverse sixteen by sixty three है। और आपको पता है इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, इसे मैं cot inverse of sixty three by sixteen लिख सकता हूं। ये दोनों मिलके क्या बन गए जी, टेन इनवर्स एक्स प्लस हाँ कॉट इनवर्स एक्स जो है पाई बाई टू बन गया, two pi minus pi by two जो है थ्री पाई बाई टू आ गया और आंसर आपको मिल गया। अगला आते हैं ninth, y square plus l n cos square x is equals to y. Then अब हमें यहाँ पर क्या निकालना है, फर्स्ट ऑप्शन की वाई, हाँ यहाँ ये मॉड है आई थिंक जितना मुझे समझ में आता है, तो यहाँ वाई डबल डैश के मॉड की वैल्यू टू है, वाई डैश का जीरो का मॉड, वाई डबल डैश के जीरो का मॉड का सम जो है वो वन है। ये सारी चीज़ें हैं, हमें एक तरह से कुल मिला के सेकंड और फर्स्ट डेरिवेटिव निकालना है इस पूरे इम्प्लिसिट रिलेशन का, वो भी x इक्वल्स टू जीरो पे। मुझे दिख रहा है कि x इक्वल्स टू जीरो की बात कर रहा है, तो सबसे पहले तो मैं इस कर्व में देखता हूं कि यदि x को जीरो रख दिया जाए तो y क्या आता है, रख के देखो।
X जीरो रखा तो कॉस की वैल्यू वन, लॉग वन का वैल्यू कितना हो गया मेरे बच्चे जीरो, और यहाँ y square is equals to y, और ऐसा तो y की दो वैल्यूज पर हो सकता है जीरो और वन, यानी x जीरो पर y की दो पॉसिबिलिटी हैं जीरो और वन। चलिए जी इस रिलेशन को डिफरेंशिएट कर देते हैं, तो मुझे क्या मिलता है two y y dash plus log का डिफरेंशिएशन आपको बताया कि जब कभी भी पावर हो तो आगे ले लिया करो लॉग में, तो फायदा होता है इन सब का, तो वो फायदा उठाना है हमें। तो यहाँ टू तो आगे आ गया, एल एन कॉस एक्स का डेरिवेटिव आपको पता है कि minus sine x upon cos x आ जाएगा, यानी माइनस टेन एक्स आ गया। इसी तरह से यहां पर आपके पास इस y को हमें लिख देना है y dash, is it clear? ये अब यहीं पे मुझे दिख रहा है कि x जीरो और y जीरो वन के केस में y डैश की वैल्यू भी निकालने, क्योंकि y डैश उसने मांगा है हमसे, तो मैं यहीं पर हाँ काम करता हूं कि एक बार y को जीरो लेता हूं और एक बार y को वन लेता हूं और y डैश की वैल्यू निकाल लेता हूं। क्लियर? अब यदि मैं x को यहां पे क्या ले रहा हूं कि x हमें क्या दिया हुआ है जीरो, x जीरो के केस में ये वाला टर्म तो जीरो बन गया और y की वैल्यू जीरो तो ये भी जीरो बन गया, तो उस केस में y डैश क्या आ जा रहा है जीरो आ जा रहा है। लीजिए ये काम बना लिया हमने। फिर जब हम यहाँ पे x की जीरो वैल्यू ले रहे हैं तो ये तो जीरो है, इसी y का वैल्यू यदि वन ले लिया जाए तो यहाँ two y dash is equals to y dash आ जाता है y वन लेने पर, और two y dash is equals to हाँ वन के केस में इसका मतलब यहाँ भी y डैश का वैल्यू हमें कितना मिल रहा है जीरो, अलग अलग नहीं मिल रहा है। अब हम बात करते हैं सेकेंड डेरिवेटिव के लिए, इसको डिफरेंशिएट कर देते हैं। तो एक बार हमने टू वाई ऐसे कैसे रखा, y को डैश को डिफरेंशिएट किया, y डबल डैश आ गया। फिर इसी तरह से मेरे बच्चे हमने y को डिफरेंशिएट किया टू वाई डैश और एक y डैश पहले से है, y डैश का स्क्वायर आ गया। यहाँ माइनस ऑफ टेन एक्स है तो उसको डिफरेंशिएट किया टू सेक स्क्वायर एक्स आ गया, यहाँ पर y डबल डैश आ गया। अब हमें जो है जीरो पर x जीरो पर और y जीरो पर हाँ वैल्यू निकालनी है, तो अब क्या करते हैं देखो हम पहला लेते हैं x जीरो y जीरो और y डैश जीरो, तीनों जीरो, तीनों जीरो, तो आपको दिख रहा है सेक जीरो की वैल्यू होगी वन, तो ये तो बन गया माइनस टू, और आपके पास ये भी, ये टर्म भी जीरो हो गया, ये टर्म भी जीरो हो गया, y डबल डैश की वैल्यू माइनस टू आ गई। यानी इस केस में मेरे पास मेरे बच्चे y डबल डैश का वैल्यू माइनस टू आ जाता है। Is it clear? अगला देखते हैं, जब हम क्या करते हैं कि x को तो जीरो लेते हैं, y को वन लेते हैं और y डैश को जीरो लेते हैं। इस केस में जरा गौर करके देखो कि हमने y डैश को जीरो लिया है तो ये वाला टर्म तो जीरो हो गया, x को हमने वन लिया है तो ये माइनस टू हो गया, और यहाँ y को वन लिया है हमने तो y को वन लिया है तो टू वाई डबल डैश बन गया और ये y डबल डैश बन गया। तो यहाँ से मेरे पास दिख रहा है कि y डबल डैश का वैल्यू एग्जैक्ट टू आ जाता है। पहला ऑप्शन ही सही दिख रहा है, जरूरत ही नहीं है, सेकंड ऑप्शन गलत है। तो हमें दिख रहा है कि हमारा आंसर मिल गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लिमिट। देखिए लिमिट का बहुत आसान सा क्वेश्चन, लेकिन बस यहाँ पे उसने क्या है, एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट का बेसिक आइडिया आपको है या नहीं है, बॉक्स का बेसिक आइडिया आपको है या नहीं है, इस चीज को चेक कर लिया। One minus x plus modulus of x, one plus box of x minus lambda, ये लिमिट एल के बराबर है और कहता है कि ये लिमिट जो है एग्जिस्ट करती है, आप इस लिमिट की वैल्यू बताएं। तो लिमिट को एग्जिस्ट करने के लिए आप सबको कंडीशन पता है कि मेरे बच्चे एल एच एल जो है वो आर एच एल के बराबर होना चाहिए। एल एच एल यानी जीरो माइनस पर खेलेंगे हम। जीरो माइनस के केस में क्या होने वाला है आप देखिए कि limit as x approaches to zero minus one minus x, और यदि एक्स जीरो माइनस जैसा है तो नेगेटिव नंबर है, ये मॉड जो है माइनस साइन से खुल जाएगा, माइनस एक्स आ जाएगा, डिवाइडेड बाय जीरो माइनस एक स्मॉल नेगेटिव नंबर का बॉक्स जो है वो माइनस वन होता है, तो माइनस वन प्लस वन तो जीरो बन गया, और आपके पास यहां सिर्फ मेरे बच्चे क्या रह गया, माइनस लेमडा, ये आपके पास एल एच एल आ गया। What about R H L? देखिए यहां आर एच एल की बात करें तो limit as x approaches to zero plus पर जाना है हमें। जीरो प्लस की बात करेंगे तो मेरे बच्चे जीरो प्लस के केस में ये जो है पॉजिटिव नंबर है, इसका मॉड प्लस साइन से खुल जाएगा, ये एक्स और ये माइनस एक्स कैंसिल हो जाएंगे, यहां वन आ जाएगा। जीरो प्लस का बॉक्स कितना होता है, स्मॉल पॉजिटिव नंबर का बॉक्स जीरो होगा, तो ये आपके पास वन माइनस लैम्डा रह गया। यहां x को जीरो डाल दीजिए, x को जीरो डालते हैं तो मेरे पास ये तो आ गया माइनस वन अपॉन लैम्डा, और यहां से मेरे पास आ गया one upon one minus lambda. यहां से मेरे पास लैम्डा की वैल्यू आ रही है, निकाल लेते हैं सॉल्व करके कि लैम्डा किसके इक्वल आता है, कि मुझे दिखता है कि lambda minus one is equals to मेरे पास क्या आ जाता है, लैम्डा आ जाता है। तो लैम्डा माइनस वन, यहाँ देखो कुछ हमने हाँ क्या किया है, गड़बड़ किया है, तो यहाँ आपके पास एक्स जीरो डालने से वन माइनस लैम्डा बचता है, यहाँ minus one plus one zero हो गया, और यहाँ, यहाँ आपने जैसे एक्स को आपने जीरो प्लस लिया तो ये वन माइनस लैम्डा बन गया, यहाँ एक्स कैंसिल हो गया और आपके पास one upon one minus x आ गया, एक्स वन माइनस लैम्डा आ गया। एक्स को जीरो डालने से one upon one minus lambda बच रहा है, L H L R H L, और यहाँ जीरो डालने से माइनस वन बाय लैम्डा बचता है। तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि minus lambda is equals to one minus lambda, तो ये तो गड़बड़ हो गई। एक मिनट रुको, गड़बड़ हो गई। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये गड़बड़ सब जो मैं आपको पहले ही बोल चुका हूँ कि ये सब कुछ Memory Based है, कहीं ना कहीं जो है कुछ गलत है। तो जिसने भी ये क्वेश्चन दिया है उसने कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ की है और उसकी वजह से यहाँ हमें दिख रहा है कि सब सब की गड़बड़ हो रही है, क्योंकि एक हमने सब कुछ सही किया है, हम वेरीफाई कर चुके हैं, और इसके बाद मुझे दिखता है कि यहाँ से तो lambda minus one is equals to lambda आ जा रहा है और जो पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब कहीं ना कहीं कोई यहाँ पर डाटा का गड़बड़ है जिसकी वजह से, यानी प्लस माइनस या कुछ ऐसी गड़बड़ है जिसकी वजह से यहाँ पर ये, और यदि ये क्वेश्चन एग्जैक्टली यही है तो गलत है। Is it clear? आपको दिख रहा है? तो ये मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं कि भैया ये गड़बड़ होंगी क्योंकि सब कुछ Memory Based है। तो चलिए हमने बस ये वेरीफाई कर लिया है कि हम सही हैं। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन देखिए, alpha beta are roots of x square plus p x plus two is equals to zero. One by alpha one by beta are the roots of two x square minus two q x plus one is equals to zero. Then find the value of, ये निकालना है, बहुत आसान है। देखिए यहाँ दिख रहा है कि इसके रूट्स अल्फा बीटा हैं, इसके one by alpha one by beta हैं। तो वैसे तो हमें पता है कि अल्फा बीटा में वाली रूट में यदि हम x को वन बाय एक्स रख दें तो हमें जो इक्वेशन मिलेगी वो एक्चुअली ये वाली मिल जाएगी। आप सबको पता है कि अल्फा बीटा रूट वाली इक्वेशन में यदि x को वन अपॉन एक्स से बदल के नई क्वाड्रेटिक बनाई जाए तो नई इक्वेशन के root one by alpha one by beta होते हैं। तो यहाँ x को वन अपॉन एक्स रखने से यही मिल रहा है। तो मुझे यहाँ से इन दोनों को कंपेयर करके क्या समझ में आ रहा है कि ये जो p है ना मेरे बच्चे, ये माइनस ऑफ टू क्यू के इक्वल है, क्योंकि जब वन अपॉन एक्स यहाँ रखूंगा तो टू एक्स स्क्वायर और यहाँ पे पी एक्स पी यहाँ बनेगा टू बाई, बताओ क्या बनेगा, वन अपॉन एक्स रखने से two x square plus p x plus one आएगा, और two x square plus p x plus one हमें हिंट दे रहा है कि पी और माइनस टू क्यू जो है वो आपस में बराबर है। अब हमें जो वैल्यू निकालनी है उस पर भी काम करते हैं। अच्छा, यहाँ से हमें यह भी दिख रहा है कि अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर, कि अल्फा प्लस बीटा है जो मेरे बच्चे माइनस पी के बराबर है, और अल्फा बीटा की जो वैल्यू है वो किसके बराबर है, टू के बराबर। ये सारी चीज़ें हमें क्लियर हैं। अब यदि हम दोनों एक्सप्रेशन को अलग-अलग यहाँ लेते हुए चलें तो मुझे पहले वाले एक्सप्रेशन पर दिख रहा है कि क्या बनने वाला है। इस एक्सप्रेशन को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक टर्म तो आएगा अल्फा बीटा का, एक ये टर्म आएगा मेरे बच्चे वन अपॉन अल्फा बीटा का, एक यहाँ पे दिख रहा है कि इसको इससे मल्टीप्लाई किया वन आया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया वन आया, यानी टू आ जाएगा। अब यहाँ मुझे अल्फा बीटा की वैल्यू पता है टू, तो ये क्या बन गया जी, two plus one by two plus two बन गया, यानी फोर प्लस वन बाई टू, यानी ये तो मेरे बच्चे नाइन बाई टू बन गया, यानी ये वाला एक्सप्रेशन नाइन बाई टू के इक्वल है, ये हमें समझ में आता है। अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड वाले एक्सप्रेशन की। अब जरा इस एक्सप्रेशन पर गौर करते हैं, तो इस एक्सप्रेशन पे गौर करें तो इसकी वैल्यू हम निकालते हैं। यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई किया तो एक तो अल्फा बीटा दिख रहा है, एक वन अपॉन अल्फा बीटा दिख रहा है, इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन से और इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन से। फिर मुझे एक टर्म क्या दिख रहा है, जरा गौर कीजिए कि एक टर्म मुझे है ये दिख रहा है कि यहां पर मुझे एक टर्म दिख रहा है, जब हम इनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो अल्फा, हाँ, minus of alpha by beta, एक दिख रहा है minus of beta by alpha, यानी प्लस बीटा बाय अल्फा, ये दिख रहा है। अब मुझे अल्फा बीटा की वैल्यू पता है तो ये तो two plus one by two तो ये बन गया। यहाँ देखूं तो मेरे पास दिखता है alpha square plus beta square, जिसे मैं क्या लिख सकता हूँ, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus of two alpha beta upon, यहाँ पे मुझे अल्फा बीटा दिख रहा है, अल्फा बीटा की वैल्यू फिर चिपका देते हैं यहाँ पर, और ऐसा करने से ये तो फाइव बाई टू बन रहा है, और यहाँ मेरे पास अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, पी, तो ये बन जा रहा है मेरे बच्चे p square minus four upon two.
सिंप्लीफाई करो, एक्सप्रेशन को कंपेयर करो, आपको आपका आंसर मिल जाता है। चलिए जी अगला क्वेश्चन, इंटीग्रेशन के, डेफिनेट इंटीग्रेशन के जेई मेंस में इस अटेम्प्ट में, यानी सितंबर वाले अटेम्प्ट में बहुत ही आसान क्वेश्चन आ रहे हैं और मैक्सिमम क्वेश्चन मॉड पर आए हैं। अभी तक मैं देखूं तो तीनों शिफ्ट में मॉड वाले क्वेश्चन मुझे नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे सब हाँ बहुत आसान है। देखो ये मुझे जो भी दिख रहा है मेरे बच्चे, फंक्शन ई वन है, ई वन है तो ऑब्वियसली मैं इसको क्या लिख सकता हूं कि this is equals to two times of zero to pi और पाई माइनस मॉड एक्स। अब मुझे पता है कि यदि मैं जीरो से पाई की बात कर रहा हूं, यानी पॉजिटिव वैल्यू की बात कर रहा हूं, तो पॉजिटिव वैल्यू में मुझे पता है कि मॉड एक्स जो है वो एक्स बन जाएगा। ये हो गया। अब जीरो से पाई हमारा एक्स है तो ऑब्वियसली ये वाली वैल्यू कैसी है, ये हमें दिख रहा है साफ साफ की पॉजिटिव है, तो हमारा इंटीग्रल जो है वो सिंपली ये रह गया कि zero to pi pi minus x d x. I think इसके आसान क्वेश्चन तो हो नहीं सकता, इंटीग्रेट करके बड़ी आसानी से वैल्यू निकाली जा सकती है। यहाँ पर इसका इंटीग्रेशन पाई एक्स हो गया, ये एक्स स्क्वायर बाई टू हो गया और वैल्यू दे दी हमने जीरो से पाई, तो हम आसानी से आंसर को वेरीफाई कर सकते हैं। एक्स जीरो पे तो ये वैल्यू जीरो हो ही जाएगी, पाई पर हमें देखना है कि ये pi square minus pi square by two बन रहा है और दिख रहा है पाई स्क्वायर बाय टू, यानी फाइनली आंसर मुझे पाई स्क्वायर नजर आता है, तो आंसर आपके सामने है। अगले क्वेश्चन की बात करें, लिमिट का फिर एक बहुत बेहतरीन और बहुत आसान सा क्वेश्चन। देखिए हमें पता है one minus cos x upon x square का लिमिट हाफ होता है, यानी कॉस के साथ जो एंगल होता है उसका स्क्वायर हमें नीचे देना होता है। तो भैया ये चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि मुझे मेरे एंगल का स्क्वायर दे दो, इसको आप इसके एंगल का square x square, x square by two का स्क्वायर यानी x power four by four दे दो। आपने इससे क्या किया है, डिवाइड किया है, तो इससे मल्टीप्लाई कर दो। फिर इसी तरह से ये जनाब चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि मुझे भी तो मेरे एंगल के स्क्वायर को दे दो, तो इसको एंगल का स्क्वायर क्या है जी, x power four upon sixteen. हमने इससे डिवाइड किया तो इससे भी हम x power four upon sixteen से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ऐसा करने के बाद जरा गौर कीजिए, ये वाली लिमिट मेरे बच्चे कितनी बन गई, हाफ बन गई। ये वाली लिमिट कितनी बन गई, हाफ बन गई। मुझे ये एक्स पावर फोर और ये एक्स पावर फोर मिलके इस एक्स पावर एट की व्यवस्था करते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कैंसिल करते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, इसके बाद बाकी आपके पास क्या बचता है, आंसर आ गया जी, ये वन बाय फोर यहाँ से, ये वन बाय सिक्सटीन यहाँ से, one by two, one by two, यानी हमारा क्वेश्चन रह गया one by four, one by two, one by two और वन बाय सिक्सटीन, और ये वैल्यू टू पावर माइनस के के बराबर दी हुई है। साफ दिख रहा है कितना, two power two, two power four और यहाँ से आपको टू पावर एट नजर आता है, तो आप आसानी से आंसर देख पा रहे हैं। ठीक है, चलिए जी एट आता है वहां का आंसर। फिर फोर्टीन क्वेश्चन की बात करें, लॉग का बड़ा आसान सा क्वेश्चन, उसने यहाँ पे एक बस थोड़ा सा काम किया है, एक जीपी फंसा दी इनफाइनाइट। तो इनफाइनाइट जीपी का सम का फॉर्मूला आपको आता है नहीं आता है, लॉग का बेसिक आपको आता है नहीं आता है, ये चेक करने का क्वेश्चन है और बहुत ही आसान है। इनफाइनाइट जीपी का सम आपको पता है a upon one minus R, तो ये वैल्यू तो मेरे बच्चे कितनी बन गई, one by three upon two by three, यानी ये वैल्यू हमारे पास हाफ आ गई, यानी जो इस लॉग के अंदर रखा हुआ है वो हाफ हो गया। और यहाँ बेस अब देखो तो यहाँ मुझे दिख रहा है कि 0.16 टू द पावर लॉग 2.5, जिसे मैं देख पा रहा हूं कि वो एक्चुअली फाइव बाई टू होता है, और यहां पे मेरे बच्चे ये वन बाय टू दिया हुआ है। Is it clear? अब जरा गौर करो तो ये कुछ ऐसा है कि 0.16 लॉग, यहां इस वन बाय टू को मैं टू पावर माइनस वन लिखूं और इस फाइव बाय टू को मैं क्या लिख रहा हूं, two power minus of one, two by five power minus one, minus one minus one power, यानी मैं लिख के दे देता हूं कि ये एक तो ऐसे लिखा है और ये ऐसे लिखा है, दोनों माइनस वन पावर कैंसिल हो जाती हैं और हमारा ये लॉग जो है वो 0.16 to the power log of 2 to the base और आपके पास टू बाय फाइव बन जाता है। जरा गौर कीजिएगा, ये जो 0.16 है ना, ये यहीं से निकल के आ जाता है, ये एक्चुअली टू बाय फाइव का स्क्वायर है। आप देखो यहाँ कैसे कि 0.16 जो है वो फोर बाय फाइव है, फोर बाय ट्वेंटी फाइव है, तो 0.16 जो है वो फोर बाय ट्वेंटी फाइव है, तो ये हमारे पास फोर बाय ट्वेंटी फाइव का। अब यहाँ ऊपर क्या है कि भैया ये है टू, टू बाय फाइव, ठीक है। अब इस फोर बाय ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, टू बाय फाइव का स्क्वायर। तो अब हमारा क्वेश्चन रह गया two by five to the power log of two base two by five, और क्योंकि ये टू बाय फाइव का स्क्वायर है तो पावर टू। अब ये दिख रहा है कि ये वैल्यू तो कैंसिल हो गई और आपके पास सिर्फ क्या रह गया, टू, और टू का स्क्वायर यानी फोर आपका आंसर आ जाता है यहां से। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिए, यहां ये क्वेश्चन जो है जैसा जेई में कई बार क्वेश्चन बहुत आसान होता है लेकिन डराने के लिए दिया जाता है, उसकी अपीयरेंस ऐसे बना के दी जाती है कि काफी सारे बच्चे उसको छोड़ के आगे निकल जाते हैं। यहां ऐसा करना ही नहीं था, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। ये इसने one P zero, two P one, three P two, यानी कहीं ना कहीं ये एन पी आर की बात कर रहा है। एन पी आर मेरे बच्चे आप सबको पता है कि एन पी आर होता क्या है, कि एन पी आर आप सबको पता है N factorial divided by N minus R factorial होता है। यदि ये पता है तो सारा खेल खत्म। एस क्या बन रहा है देखो, two into one factorial minus three into two factorial, क्योंकि सब जगह देखो यहां वन पी जीरो यानी आपके पास one factorial upon one factorial, two P one two factorial upon one factorial, यहां सब जगह नीचे एन माइनस आर की वैल्यू उसने वन ली हुई है, यानी नीचे वन फैक्टोरियल आएगा, ऊपर जो है फैक्टोरियल आ रहा है, तो यहां दिख रहा है ये टू इंटू वन फैक्टोरियल बन रहा है, ये थ्री इंटू टू फैक्टोरियल बन रहा है, यहां पर ये क्या बनेगा, ये आप देखो फोर इंटू यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल है, इसी तरह से यहाँ पे अगला जो टर्म आएगा वो नेगेटिव में आएगा और वो आएगा फाइव इंटू फोर फैक्टोरियल। यही चल रहा है। इसमें 51 टर्म्स बोले हैं। आप देखो यहाँ पर ये जो है पहला टर्म 2 से शुरू हो रहा है, तो फिर आखिरी टर्म जो है वो 52 रहा होगा। 51 टर्म्स बोले उसने तो 52 रहा होगा। 52 इंटू आपको पता है 51 फैक्टोरियल, क्या आएगा 52 इंटू 51 फैक्टोरियल। ये हमारी इस सीरीज का टर्म है। अगला वाला जो दिया हुआ है जरा उसको देख लो आप, वो दिया हुआ उसने 1 फैक्टोरियल माइनस 2 फैक्टोरियल, इसी तरह से प्लस 3 फैक्टोरियल, इसी तरह से दिया हुआ है सब आपको माइनस 4 फैक्टोरियल, ये सारी चीजें चल रही हैं। और अब आप देखिए यहाँ आखिरी टर्म जो है उसने बोला है 51 टर्म्स हैं, तो यहाँ पर क्या होगा बताओ, आखिरी टर्म होगा माइनस ऑफ, आखिरी टर्म क्या होगा माइनस ऑफ 51 फैक्टोरियल, तो यहाँ माइनस ऑफ 51 फैक्टोरियल ये चल रहा है। जरा गौर कीजिएगा, ये जो वैल्यू है मेरे बच्चे ये 2 फैक्टोरियल है, ये 3 फैक्टोरियल है, ये 4 फैक्टोरियल है। अब आप देखो जब इन दोनों को ऐड कर रहे हो तो ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, आपके पास यहां से तो ये बचेगा और यहां से ये बचेगा, और आपका आंसर जो है वो साफ साफ 1 प्लस 52 इंटू 51 फैक्टोरियल यानी 52 फैक्टोरियल, और आपको दिख रहा है कि ऐसा ऑप्शन दिया हुआ है, वही हमारा आंसर है। 16 क्वेश्चन, ये देखिए मैथमेटिकल रीजनिंग का एक आसान सा question. The proposition P implies negation of P and negation of Q is equivalent to, कि भैया ये किसके इक्विवेलेंट है। तो यहां पर आप सबको पता है कि बहुत अच्छे से आप सबको ये पता होना चाहिए कि P implies Q, इसको हम लिख सकते हैं नेगेशन ऑफ P और इसी तरह से पता है आपको Q लिख सकते हैं। तो यहां जब आप ऐसा करोगे तो इस एक्सप्रेशन को हम क्या लिख पाएंगे कि नेगेशन ऑफ P और यहां पे इसमें हमने डी मॉर्गन्स लॉ लगा दिया, इसमें डी मॉर्गन्स लॉ लगाया तो ये क्या बना, ये बना नेगेशन ऑफ P और ये एंड जो है ये और में कन्वर्ट हो गया और negation of negation of Q जो है वो Q बन गया। ठीक, अब इसके बाद यहां दिख रहा है कि एसोसिएटिविटी लगा दें तो ये बन जाता है नेगेशन ऑफ P और नेगेशन ऑफ P और साथ में और Q आ गया। अब आप देखिए ये तो वापस नेगेशन ऑफ P आ गया, तो आपके पास ये हो गया नेगेशन ऑफ P और Q। ऐसा ऑप्शन मुझे दिख रहा है कि साफ साफ सेकंड वाला है, हम आंसर देख पा रहे हैं, आंसर आ गया। 17 क्वेश्चन की बात करें तो the centre of a circle lies on x plus y is equals to 3 and touching the lines x equals to 3 y equals to 3 और डायमीटर की लेंथ निकालनी है। देखिए अब सर्कल जैसे चैप्टर में इतने आसान आसान से क्वेश्चन, अनएक्सपेक्टेड है सब कुछ, बहुत आसान पेपर आ रहे हैं। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, जिन लोगों को पेपर देना है मेरे बच्चे आगे, आप कूल रहें, आप टेक्निकल एरर नहीं करके आएंगे, कोई कॉन्सेप्चुअल एरर नहीं करके आएंगे, क्योंकि वो करने की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी है एनटीए ने। आप सिर्फ और सिर्फ अपनी गलतियां जो हैं ऐसी करके आएंगे जो बेवकूफ़ी होगी।
जिसे बाहर आके आप खुद मानोगे कि बेवकूफ़ी है, सिली मिस्टेक। और सिली मिस्टेक वो बहुत लोगों को हाँ जो है पीछे छोड़ देने वाली है। यदि आपने उस पर कंट्रोल किया, चाहे दो क्वेश्चन कम किए लेकिन जो किए सही किए, आप आगे निकल जाओगे और बहुत जबरदस्त तरीके से आगे निकल जाओगे। तो मैं आपसे फिर कह रहा हूं, बी कूल, बी काम। आप क्वेश्चंस को बहुत आराम से पढ़ें, बहुत आराम से उसकी कैलकुलेशन करें, किसी तरह की कोई जल्दबाजी नहीं करें, समय दें उसको, उसको उसका सम्मान दें और आप लोगों से बहुत आगे निकल जाएंगे। चलिए जी, यहां पर वापस देखिए, ये कहता है कि एक लाइन है जिसको हमारा सर्कल जो है, the centre of circle lies on this, हमारा सर्कल जो है उसका सेंटर इस लाइन पे लाई करता है और हमारा सर्कल x इक्वल्स टू थ्री और y इक्वल्स टू थ्री को टच करता है। X इक्वल्स टू थ्री और y इक्वल्स टू थ्री में एक लाइन हॉरिजॉन्टल है, एक वर्टिकल है। लीजिए, ये मैंने मेरे बच्चे x इक्वल्स टू थ्री ले ली और ये y इक्वल्स टू थ्री ले ली, ठीक है। इसके बाद एक सर्कल है जो इन दोनों को टच कर रहा है। लीजिए जी, इन दोनों को टच करते हुए हमने सर्कल बना दिया, ये बना दिया हमने इन दोनों को टच करते हुए सर्कल। अब इसके बाद क्या कह रहे हैं कि इस सर्कल का जो सेंटर है वो किस पे लाई कर रहा है, x plus y is equals to three. तो अब सेंटर इस पे लाई कर रहा है तो ऑब्वियसली ये लाइन जो है ये डायमीटर होगी, होगी डायमीटर। लीजिए ये डायमीटर है। अब जरा गौर कीजिए, यदि मैं x plus y is equals to three जो लाइन है इसका x इक्वल्स टू थ्री के साथ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालूं तो x three पर y वैल्यू जीरो है। इसका मतलब ये वाला जो पॉइंट है ये तो क्या है कि भैया थ्री कॉमा जीरो है। इसी तरह से यहां इस वाले को निकालें तो यहां y की वैल्यू थ्री है और ये y की वैल्यू थ्री है, तो अब देखो यहां पर y three के केस में x जीरो हो जाएगा, यानी ये पॉइंट जीरो कॉमा थ्री है। ओ मजा आ गया जी। X जीरो यानी y एक्सिस, y जीरो यानी x एक्सिस, ये टच करते हुए जो है यहां पर x एक्सिस, देखो ये जो है ये आ गया। इसका मतलब ये तो सारा का सारा ये ओरिजिन हो गया जी, और ये ओरिजिन हो गया, इसका मतलब दिख रहा है कि ये लेंथ ही तो डायमीटर हो गई और ये तो x इक्वल्स टू थ्री से साफ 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 पता चल रहा है कितना थ्री, इसका मतलब डायमीटर की लेंथ थ्री। इससे आसान क्वेश्चन कैसे आ सकता है सर्कल में, बताओ आप। चलिए जी, पेपर बहुत आसान चल रहे हैं जैसा मैं बोल रहा हूँ। यहाँ पर two power half plus five power one by eight has thirty three integral terms, find least value of n. इसका मतलब यहाँ पर एन रहा होगा तो इसे एन लिख लो यहाँ पर आप। इसमें जो है बोलता है कि भैया थर्टी थ्री इंटीग्रल टर्म है तो एन की लीस्ट वैल्यू हमें बतानी है। आप सबको पता है बाइनोमियल थ्योरम में इस तरह के क्वेश्चन कि भैया रैशनल टर्म, इंटीग्रल टर्म, ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है और बहुत आसान होते हैं। बस हमें क्या करना होता है, जनरल टर्म लिखनी होती है और उसको एक इंटीजर बनाने की व्यवस्था करनी होती है। देखिए यहाँ जनरल टर्म हम लिख लेते हैं टी आर प्लस वन। आप सबको पता है कि ये तो एन सी आर आ जाएगा। यहाँ मेरे बच्चे टू पावर वन बाय टू पर पावर जो आएगा वो एन माइनस आर आएगा, और इसी तरह से फाइव पावर वन अपॉन एट पर पावर क्या आएगा, आर आएगा।
यानी अल्टीमेटली ये बन रहा है एन सी आर और two power n minus r by two बन रहा है और यहाँ five power r by eight बन रहा है। अब यदि ये टर्म हमें इंटीग्रल चाहिए तो आप सबको पता है कि ये और ये दोनों ही क्या होने चाहिए, इंटीजर होने चाहिए, इंटीजर होने चाहिए, इवन if natural number होने चाहिए। वैसे नेचुरल ही होंगे, इंटीजर होंगे, क्योंकि आर हमारे पास जो है वो पता है कि जीरो से एन तक जो है natural number, sorry whole number चलेगा। तो अब मुझे दिख रहा है कि यदि मैं आर बाय एट को एक इंटीजर बनाना चाह रहा हूं, जबकि मुझे पता है कि आर कहां से कहां तक चलेगा, कि r will be a whole number जो जीरो से लेके एन तक जाएगा, उसकी मिनिमम वैल्यू जीरो होगी, मैक्सिमम वैल्यू एन होगी। तो यदि मैं आर को आर बाई एट को एक इंटीजर चाह रहा हूं तो आर की वैल्यू जो पॉसिबल मुझे दिख रही है जीरो, और इसी तरह से बताओ एट, सिक्सटीन, ट्वेंटी फोर, ये चल रहा है, चल रहा है। अब अगला जो टारगेट है वो है n n minus r upon two, ये इंटीजर होना चाहिए और उसमें आर की वैल्यू, ये मुझे दिख रहा है कि ये सारी की सारी आर की वैल्यू तो क्या है, इवन नंबर है। ये इवन नंबर है तो ऑब्वियसली यहाँ पे दिख रहा है कि यदि आर इवन है तो एन इवन होते ही ये वैल्यू इंटीजर हो जाएगी, होगी नहीं होगी, इवन माइनस इवन जो है वो इवन होगा और टू से डिवाइड किया यानी इंटीजर हो गया, यानी अल्टीमेटली अब हमें दिखता है कि एन इवन नंबर होना चाहिए। तो चलिए जी, अब उसमें कहता है कि टोटल थर्टी थ्री टर्म्स जो हैं वो क्या होंगे, वो इंटीजर होंगे, इंटीजर होंगे। इसका मतलब समझ में आता है कि यदि एन जो है वो मुझे, मुझे दिख रहा है कि इवन होना चाहिए, तो अब थोड़ी सी कलाकारी तो समझ में आती है, ये दो ही पॉसिबिलिटी है, ठीक। इन दोनों पॉसिबिलिटी में अब हमें क्या करना है मेरे बच्चे, हमें समझ में आ रहा है कि यहां पर थर्टी थ्री इंटीग्रल टर्म है। पहला टर्म जीरो के लिए, दूसरा एट के लिए, ठीक है, तीसरा यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है सिक्सटीन के लिए। तो बताओ अब थर्टी थ्री टर्म में बात करें तो ये तो एक एपी चल रही है, इस एपी का फर्स्ट टर्म जीरो है और इसका थर्टी थ्री टर्म कैसे होगा, इसका थर्टी थ्री टर्म होना चाहिए। अब वो जो है एन की किस वैल्यू के लिए आएगा ये निकालना है हमें। तो कुल मिला के वो बहुत आसानी से आप लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो कि भैया इसका फर्स्ट टर्म पता है, कॉमन डिफरेंस पता है, और कुल मिला के यहाँ कितने टर्म है थर्टी थ्री, थर्टी थ्री टर्म। तो थर्ड हाँ निकाल लेते हैं a plus n minus one d, तो यहाँ एन माइनस वन और डी की वैल्यू कितनी एट है, यही होगा। अब यहां पर ये वैल्यू जो है हमें अब नजर आनी चाहिए कि किसके इक्वल आएगी। बताओ ये चलेगा, बताओ कैसे निकालोगे यहां से। अब आपको दिख रहा है कि भैया टू फिफ्टी एट और टू फिफ्टी सिक्स की बात करें तो आसानी से आप बता सकते हैं कि थर्टी थ्री जो है वो टर्म मिलेंगे। बताओ कैसे निकल के आएगा। अब यहां पर अब देखो ना कुछ हाँ, कैसे आसानी से निकल रहा है ना। देखो पहला टर्म जीरो के लिए, दूसरा यदि हम बात करें तो किसके लिए मिल रहा है, देखो एट इंटू वन, तीसरा टर्म जो मिल रहा है वो एट इंटू टू, तीसरा चौथा टर्म मिल रहा है एट इंटू थ्री। तो ऑब्वियस सी बात है कि यदि हमें थर्टी थ्री टर्म चाहिए तो कहीं ना कहीं एट इंटू थर्टी टू होना चाहिए।
क्योंकि पहले के लिए जीरो, एट इंटू जीरो, दूसरे के लिए एट इंटू वन, तीसरे के लिए एट इंटू थ्री, तो थर्टी थ्री के लिए एट इंटू थर्टी टू, और यही जो है वो एन की मिनिमम वैल्यू हो जाएगी। हो गया खत्म, निकालो और मल्टीप्लाई करो तो आपको जो है आपका आंसर नजर आ रहा है 256। तो ये हो गया।